आज फिर से हम आप लोग के लिए नेशनल स्कॉलरशिप रिलेटेड एक नया वीडियो लेके आया हूँ। ये वीडियो भी सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और गुड न्यूज़ होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में बात करने वाला हूँ फ्रेंड नेशनल स्कॉलरशिप का पेमेंट प्रूफ के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, पिछला एक वीडियो बनाए थे जिसमें हम आप लोगों को बताए थे कि नेशनल स्कॉलरशिप में बहुत सारा स्टूडेंट का स्टेटस चेंज हो गया, फाइनल वेरीफाई हो गया, बहुत स्टूडेंट को टोकन नंबर मिलने के साथ साथ पेमेंट प्रोसेसिंग में है। तो इस वीडियो में आप लोगों को कुछ स्टूडेंट का पेमेंट का प्रूफ के साथ आप लोग को स्टेटस दिखाने वाला हूं, साथ ही साथ बताने वाला हूं कि आप लोगों को कब तक पेमेंट मिलेगा और अभी क्या क्या वेरिफिकेशन चल रहा है और कब तक आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। क्योंकि पिछला वीडियो में बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट भी किए थे कि सर हम लोग को पेमेंट रिसीव हो गया, कल ही पेमेंट रिसीव हुआ। तो आज इस वीडियो में हम आप लोग को स्टेटस चेक करने के साथ साथ सभी कुछ जानकारी देने वाला हूँ। तो अगर आप लोग नेशनल स्कॉलरशिप का फॉर्म को अप्लाई किए हैं तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नया नया अपडेट हमेशा पाने के लिए। और अगर आप लोग टेलीग्राम यूज करते हैं तो हमारे भी टेलीग्राम के साथ जुड़े रहिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिए, क्योंकि जो भी नया अपडेट आता है सबसे पहले टेलीग्राम पे अपडेट करता हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड, ये नेशनल स्कॉलरशिप का ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ से हम लोग फॉर्म अप्लाई करते हैं। तो अगर आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन के साथ फॉर्म अप्लाई किए हैं तो फ्रेश एप्लीकेशन में आप लोग को लॉगिन करना है। अगर आप लोग रिन्यूअल अप्लाई किए थे तो रिन्यूअल में आप लोग को क्लिक करके लॉगिन करना है। तो एक स्टूडेंट का हम लॉगिन करके आप लोग को स्टेटस दिखा रहे हैं। तो आपको अपना एप्लीकेशन आईडी पासवर्ड फिल करके कैप्चा कोड फिल करके लॉगिन कर लेना है। जैसे लॉगिन करेंगे तो आपका स्टेटस इस प्रकार शो होगा, आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा और आप चेक कर पाएंगे कि आपका फॉर्म वेरीफाई हुआ है या फिर नहीं हुआ। तो फर्स्ट टाइम आपका फॉर्म इंस्टीट्यूट से वेरीफाई होता तो यहाँ पर येस हो जाएगा। सेकंड आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल से वेरिफिकेशन होता तो आपका यहाँ पर येस हो जाएगा। फिर आप आधार से फॉर्म अगर भरे हैं तो आधार वेरीफाई यहाँ पर येस होगा। आधार अगर नहीं दिए फॉर्म अप्लाई करते टाइम तो यहाँ पर नो रहेगा। तो आप लोग अपना आधार कार्ड को भी लेफ्ट साइड में आधार ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से अपडेट कर पाएंगे। अभी बहुत स्टूडेंट का अभी एनएसपी टू पीएफएमएस यहाँ पर येस हो चुका है, जैसे कि देख सकते हैं इस स्टूडेंट का NSP to PFMS yes हो चुका है, टोकन नंबर भी मिल चुका है। और आपका स्टेटस जब NSP to PFMS yes हो जाएगा तो आपका ऊपर में जो स्टेटस है वो शो करेगा application send to PFMS for payment, मतलब आपका जो है स्टेटस सभी जगह से वेरीफाई हो चुका है, अभी आपको पेमेंट का वेट करना है। तो बहुत स्टूडेंट को कल पेमेंट रिसीव हुआ, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बहुत स्टूडेंट ने कमेंट भी किया कि पेमेंट रिसीव हुआ है। अभी पेमेंट का स्टेटस को कैसे चेक करना है और आपको अगर टोकन नंबर मिल गया और पेमेंट नहीं मिला तो कब तक पेमेंट मिलेगा, चलिए बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना एप्लीकेशन नंबर को कॉपी कर लेना, या फिर आपको पता ही होगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे ही इस वेबसाइट का लिंक दे दिए, देख सकते हैं check NSP scholarship status by application number. या फिर आप लोग गूगल में अपना कोई भी ब्राउजर को ओपन कर लीजिए, मोबाइल का या कंप्यूटर का, और गूगल में लिखिए स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन। जैसे लिखेंगे स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन तो फर्स्ट में ही वेबसाइट ओपन होगा। इस वेबसाइट को आपको ओपन करना है। इसी वेबसाइट में आप लोगों को एनएसपी का स्कॉलरशिप स्टेटस को चेक करने का डायरेक्ट लिंक मिलेगा एप्लीकेशन नंबर से। फिर यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा फ्रेंड NSP payment status, देख सकते हैं मोबाइल में ओपन कर रहे हैं तो थ्री डॉट मिलेगा, थ्री डॉट में NSP payment status में क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर एनएसपी एप्लीकेशन नंबर से फाइंड करना है अपना स्टेटस को, पेमेंट का स्टेटस को ट्रैक करना, तो सर्च वाला में आप लोग को क्लिक कर देना है। जैसे सर्च वाला में क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर ऑप्शन नंबर इंटर एप्लीकेशन आईडी, ऊपर वाला बैंक अकाउंट नंबर, ये सब आप लोग को फिल नहीं करना, सिर्फ एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पर आपको अपना फिल कर देना है। उसका जो ये कोड दिखाई दे रहा है वेरिफिकेशन कोड, उसको यहाँ पर लिखना है। तो मेरा केस में मेरा स्क्रीन पे जो दिख रहा हम उसको लिखते हैं, आपका मोबाइल या कंप्यूटर में स्क्रीन पे जो दिखेगा उसको आप लोग को लिखना है और सर्च वाला में क्लिक करना है। तो आपका डाटा जो है यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। अगर इन केस किसी स्टूडेंट का डाटा यहाँ पर दिखा रहा है नो रिकॉर्ड फाउंड, तो आप अपना एनएसपी का स्टेटस को चेक कीजिए कि आपका स्टेटस क्या दिखा रहा है। एप्लीकेशन सेंड टू अगर पीएफएमएस आज हुआ या कल हुआ तो आप लोग अगर चेक कर रहे हैं तो आपका डाटा जो फाइंड नहीं होगा, क्योंकि इसमें एनएसपी टू पीएफएमएस होने के बाद आपका कम से कम सेवन वर्किंग डेज आप लोगों को टाइम लगता है यहाँ पर अपडेट होने के लिए। तो आपका कुछ दिन बाद ट्राई कीजिएगा तो यहाँ पर डाटा फाइंड हो जाएगा। फिर आप अपना पेमेंट का स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं कि आपको कितना रुपये का पेमेंट मिल रहा है, पेमेंट अंडर प्रोसेसिंग है या फिर under payment file rejected by agency है या फिर अंडर प्रोसेसिंग एजेंसी है, सो भी सब कुछ यहाँ पर शो करेगा। तो जो भी आपका स्टेटस है पीएफएमएस पे उसको चेक करके आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और जिस स्टूडेंट का भी नेशनल स्कॉलरशिप का टोकन नंबर मिल गया, उन लोग को अगर अभी तक पेमेंट नहीं मिला तो ध्यान दीजिए कि टोकन नंबर मिलने के लगभग तीन महीना समय रहता है स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव होने में। मतलब आज अगर आपको टोकन मिला तो ऐसा नहीं कि आज टोकन मिला तो कल ही पेमेंट मिल जाएगा, परसों ही पेमेंट मिल जाएगा। आपको लगभग तीन महीना के अंदर कभी भी पेमेंट रिसीव हो जाएगा, आपको सिर्फ वेट करना है। फिर भी अगर पेमेंट नहीं मिलता है, एजेंसी अगर डिले करते हैं या फिर फंड में अगर गवर्नमेंट का फंड में पेमेंट नहीं रहता है तो भी कोई दिक्कत नहीं रहता। टोकन नंबर आपको एक बार मिल गया तो आप निश्चिंत हो जाइए, आपको पेमेंट मिलेगा। सिर्फ आप लोग अपना बैंक अकाउंट को अपडेटेड रखिए, आधार कार्ड है तो आधार लिंक करके रखिए बैंक अकाउंट के साथ, और कुछ दिन वेट कीजिएगा, आप लोग को पेमेंट रिसीव हो जाएगा। नहीं तो नया टोकन नंबर जनरेट होने के बाद भी स्टूडेंट को पेमेंट मिल जाता है। तो आपको अगर आपका स्टेटस इस प्रकार दिखा रहा है एप्लीकेशन सेंड टू पीएफएमएस पर पेमेंट, तो आपको अभी कुछ नहीं करना, वेट करना, बैंक अकाउंट को अपडेटेड करना, आधार लिंक करना, कुछ दिन वेट कीजिएगा, आप लोगों को पेमेंट मिल जाएगा। अभी बहुत स्टूडेंट को पेमेंट मिल रहा है जिसका भी सब कुछ वेरीफाई हो चुका है, सेंड टू पीएफएमएस हो चुका है। तो आप लोग वेट कीजिए, आप लोग को पेमेंट जल्द से जल्द रिसीव होगा, क्योंकि जो स्टूडेंट फर्स्ट टाइम में ही फॉर्म अप्लाई किए हैं, रिन्यूअल किए हैं फर्स्ट महीना में ही, जैसे 20 जुलाई को फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हुआ था तो 25-30 तक में ही या फिर जुलाई के बाद अगस्त में जो स्टूडेंट फॉर्म भरे हैं उन लोग का जल, जल्दी वेरीफाई हो रहा। जो अभी अभी फॉर्म भर रहा है वो लोग भी वेट कीजिए, आपका फॉर्म इंस्टीट्यूट वेरीफाई होगा, फिर डिस्ट्रिक्ट वेरीफाई होगा, फिर मिनिस्ट्री वेरीफाई होगा, फिर आपका एनएसपी टू पीएफएमएस होने के बाद आप लोगों को पेमेंट रिसीव होगा। तो अगर आप लोगों को जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और एनएसपी रिलेटेड जो भी नया अपडेट आएगा सबसे पहले मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।